हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज के सेशन में मैं अभी तक तो भैया एमसीक्यूज के पीछे हम भाग रहे थे, अब आज के सेशन में हम पूरी हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, वो भी सब्जेक्टिव, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं और साथ ही साथ आपके इससे कंसेप्ट्स भी हो जाएंगे क्लियर। ठीक है, French revolution, socialism, Nazism, forest society, pastoralist, सभी के क्वेश्चंस मैंने इसमें डाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट रिपीटेड है, ऑफलाइन एक्सपीरियंस के साथ जो जो आ रहे हैं या आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा फ्रेंच रेवोल्यूशन का आएगा और सबसे आसान क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में आ गया और अगर आपको ना आता हुआ तो आप माथा पकड़ के बैठ जाओगे, ऐसा क्वेश्चन है। तो आपको बताना है कि फ्रांस को किन तीन भागों में बांटा हुआ था। तो अगर आपको मैं याद दिला दूं तो तीन स्टेट्स थे, first estate, second estate and third estate. First estate में कौन आते थे बच्चों? क्लर्जीज। क्लर्जी कौन होते थे? चर्च ऑफिशियल्स। जो भी चर्च का काम करते थे या उसी किसी काम से जुड़े होते थे वो सारे आते थे क्लर्जीज में। सेकंड होते थे नॉबिलिटीज। नॉबिलिटीज बेसिकली एक प्रिविलेज था जो बाय बर्थ मिलता था, यानी कि कोई कास्ट नहीं है, लेकिन एक कम्युनिटी नॉबल्स में आ गई और वो सभी उसमें कैरी फॉरवर्ड होते रहेंगे। ठीक है, और थर्ड में आते थे सारे, भैया थर्ड के भी वैसे देखा जाए तो तीन कैटेगरीज थी। ठीक है, अगर एक कैटेगरी की बात की जाए तो इसमें आते थे बिजनेसमैन, ऑफिशियल्स बड़े-बड़े, है ना। अगर सेकंड में देखा जाए तो पेजेंट्स वगैरह आ गए, और थर्ड में अगर देखा जाए तो छोटे-मोटे आर्टिशियंस, छोटे-मोटे काम करने वाले लोग, लैंडलेस लेबर्स, ये सब इसमें आते थे। सही कह रही हूं? चलो, तो अब क्या होता था बेटा, ये जो दोनों थे, जो ये दोनों थे ना बच्चों, ये जो थे ये एग्जेम्प्टेड फ्रॉम पेइंग टैक्सेस थे, यानी कि इनको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता था। टैक्स किसको पे करना होता था? थर्ड स्टेट वालों को। ये यहाँ नहीं पूछा है या नहीं बताएंगे, लेकिन आपको अगर एग्जाम में इन तीनों स्टेट को एक्सप्लेन करना आ जाए तो सारा लिखा हुआ है, ऐसे ही आपको एक्सप्लेन करना। <coughs> ठीक है, चले आगे। Next question, <coughs> what was the role played by philosophers in the French Revolution? अब <coughs> आपने फिलोसोफर्स के बारे में इस चैप्टर में पढ़ा है। फिलोसोफर्स जो फिलोसफीज देते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो उनमें से आपको किन्हीं भी तीन को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। वैसे इसमें वॉल्टेयर भी थे चौथे, वो भी आप लिख सकते हैं, लेकिन मेजर तीन है इसके अंदर। एक हो गया जॉन लॉके जी, इन्होंने the two treatise of government लिखी, जिसमें इन्होंने बताया doctrine of divine and absolute right of the monarch, यानी कि कैसे वो लोगों के ऊपर रूल करते हैं, कैसे वो लोगों के आगे अपनी पावर्स डिवाइड करते हैं, सारा का सारा इन्होंने अपनी टू ट्रेटीज ऑफ गवर्नमेंट में लिखा। एक नंबर में ये भी आ सकता है कि जॉन लॉके ने कौन सी बुक लिखी, तो two treatise of government. Next is Rousseau. He proposed a form of government based on a social contract, यानी कि लोगों में और उनके चुने हुए मोनार्क या रिप्रेजेंटेटिव में क्या होना चाहिए बच्चों, कॉन्टैक्ट होना चाहिए। हाँ जी, आपस में एक दूसरे से बात करते होने चाहिए। नेक्स्ट इज मॉन्टेस्क्वे, इन्होंने क्या लिखी, the spirit of laws. Montesquieu was propose the division of power within the government between the legislative, executive and judiciary. That is power should be divided in तीन मेजर चीजें। एक हो गए लेजिस्लेटिव। लेजिस्लेटिव कौन होते हैं, जो लॉज बनाते हैं, ठीक है। एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं, जो उन लॉज को एग्जीक्यूट करते हैं, यानी कि लोगों के सामने लेके आते हैं। और जुडिशरी फाइनल से देते हैं, अगर कोई भी गड़बड़ी होगी या कुछ होगा, इनका फाइनल से होता है। अगला सवाल, what were the drawbacks of the constitution of 1791, है ना इंपॉर्टेंट। तो ड्रॉबैक बताने हैं 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन में। वोटिंग राइट जो थी were not granted to all the people, only active citizens. अब मैं आपको याद दिला देती हूँ, दो टाइप के सिटीजन्स थे बच्चों, एक थे एक्टिव और एक थे पैसिव। एक्टिव कौन थे, जो 25 इयर्स के ऊपर थे और साथ ही साथ ये प्रॉपर्टी ओन करते थे और साथ ही साथ ये टैक्स देते थे equal to 3 days of their wages, ठीक है ना, ऐसा ही था ना। और ये, ये ऐसा वो, इनको तो भैया राइट टू वोट भी नहीं था, ये ना वेजेस देते थे ना इनके पास प्रॉपर्टी ओन करते थे ये। तो बेसिकली सिर्फ एक्टिव सिटीजन्स को ही, अ, अलाउ था वोट देना। Who paid taxes equal to at least 3 days of a labour's wage had the right to vote. तो कॉन्स्टिट्यूशन में वोटिंग राइट्स तो आए, लेकिन किन के लिए, सिर्फ एक्टिव मेंबर्स के लिए। The powers of the king were to be limited by the constitution but ही still had the right to veto. उनके पास वैसे तो उनकी पावर्स को लिमिट कर दिया गया था, powers of monarch were limited, constitution में ये आता है, लेकिन उनको वीटो पावर दे दी। वीटो पावर मतलब कभी भी कुछ गलत हो रहा होगा बीच में टपक जाएँगे और कहेंगे नहीं ये ऐसे ही होगा, तो इनके पास तो भैया राइट तो आ गया उनके पास। The political rights were to be enjoyed by the rich classes only.
The acts of national assembly के अकॉर्डिंग। तो रिच क्लासेस को ही सिर्फ मिला हुआ था, देखा जाए तो प्रॉपर्टी ओन्ड मैंने आपको बताया ही। अगला, discuss the rise and fall of Napoleon Bonaparte. Again important, Napoleon Bonaparte ji, आपको पता है नेपोलियन बोनापार्टे आपका टेंथ में भी साथ निभाएँगे, साथ निभाना साथिया इनने दिल पे ले लिया, ये आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, हाथ नहीं छोड़ना, साथ नहीं छोड़ना। तो after the fall of Jacobin, Jacobin government का जब फॉल हुआ, a new constitution was introduced which provided for a directory and executive made up of 5 members. याद है कहानी? जैकोबिन्स हट गए, मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर हट गए, तो 5 मेंबर्स की डायरेक्टरी आई थी। However, the political instability of the directory proved the way. अब क्या हुआ? Paved the way. अब ये जो थे वो नहीं चल पाए, ये डायरेक्टरी रूल नहीं चल पाया, जिसकी वजह से दोबारा से रीइंट्रोड्यूस करी monarchy by Napoleon Bonaparte. He was a dictator, not a monarch, he was a dictator. 1804 में नेपोलियन बोनापार्टे ने अपने आप को एम्परर ऑफ फ्रांस घोषित कर दिया। ही कॉन्क्वर्ड नेबरिंग, देखो इन्होंने काम तो बहुत सारे अच्छे भी किए थे, वो आप क्लास 10th में इनके बारे में पढ़ोगे। काम तो इन्होंने अच्छे किए थे, वही प्रिविलेज बाय बर्थ हटा दिया था, लेकिन थे तो मोनार्क ही ना, ये तो बात गलत ही है ना। तो ये एक मॉडर्नाइजर आए थे यूरोप में, जिन्होंने बहुत सारे लॉज जैसे कि protection of private property, uniform system of weights and measurements अच्छे किए थे। जैसे पड़ोसी, अ, अ, टाउन में भी जाना है तो पहले क्या होता था, करेंसी डिफर करती थी, इन्होंने सेम कर दी थी। Initially many saw people as a liberator, कि भैया लोगों को लगा हाँ भाई ये तो फ्रीडम कर रहे हैं, ये तो अच्छा कर रहे हैं। But soon the Napoleonic armies came to be viewed everywhere as an invading force. He was finally defeated at Waterloo in 1815. तो 1815 में फाइनली ये क्या हो गए थे, हार गए थे और इनकी पावर हट गई थी। Next, what was triangular trade? Again है ना इंटरेस्टिंग। चलो, ट्रायंगुलर ट्रेड मतलब स्लेव ट्रेड की बात कर रहे हैं यहाँ पे। The French had colonies in the Caribbean, Martinique, Guadeloupe, San Domingo, ये एरियाज हैं वहाँ। The Europeans were reluctant to go to these colonies to work. अब काम करने जाते थे। यहाँ पे अगर बात करी जाए ट्रायंगुलर ट्रेड की, तो बेसिकली क्या किया जा रहा है, तीन जगहों के बीच में क्या हो रहा है, ट्रेड हो रहा है। Thus the French obtained slaves from Africa to work on the plantation areas of Caribbean colonies. तो अफ्रीका से ये स्लेव ट्रेड करते थे, यानी कि लोगों का ट्रेड करते थे और उनको ये क्या करते थे, काम करवाते थे प्लांटेशन एरियाज पे। As a result these colonies became suppliers of commodities such as tobacco, indigo, sugar, coffee, which were exported to European countries. तो ये लोग यहाँ पे काम करते थे और ये सब प्रोड्यूस करते थे और वो ट्रेड किया करते थे। चलो अब आ चुका है हमारा हाँ वही वाला है। What were the immediate circumstances which led to outbreak of French Revolution? ये ncert का सवाल है, मैं इसीलिए लेके आई हूँ। ये ncert का सवाल है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन क्यों ब्रेक क्यों ब्रोक आउट हुई। तो फिफ्थ मई 1789 अगर आपको याद हो, इन्होंने एक असेंबली में मीटिंग बुलाई थी स्टेट जनरल की, जहां पे इन्होंने तीनों क्लर्जीज, नोबिलिटीज और, आ, और कॉमन लोगों को बुलाया था। 1200 रिप्रेजेंटेटिव्स थे, 300 फर्स्ट से, 300 सेकंड से और 600 थर्ड से। और लेकिन राइट टू वोट जो था वो कैसे था? Community wise, that is first state का एक वोट, सेकंड स्टेट का एक वोट और थर्ड स्टेट का एक वोट। तो अगर वोटिंग कराई जाती तो फर्स्ट और सेकंड स्टेट तो मोनार्क के ही आ, फेवर में करते, तो क्या होता, मोनार्क तो जीत जाता। थर्ड स्टेट वालों ने इसलिए प्रोटेस्ट किया। इन्होंने कहा कि हमें वन वोट वन राइट चाहिए, ना कि वन स्टेट वन राइट। तो उन्होंने इस बात को नहीं माना, तो सारे के सारे थर्ड स्टेट वाले लोग वहां से बैक ऑफ कर गए। तो यही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं। थर्ड स्टेट वाले क्या थे, वहां से चले गए। फिर वो दोबारा इकट्ठे हुए, जहां पे वो इकट्ठे हुए कहाँ पे भैया, एक इंडोर टेनिस कोर्ट में। एबी स्वीस और मीराबाई, ये दो लोगों ने इनको लीड किया इसके अंदर। फिफ्थ जून को हुए थे, फिफ्थ जून को हुए थे ना, हाँ फिफ्थ जून को हुए थे ये, फिफ्थ मई के बाद। फिफ्थ जून ही था ना, जून तो था, फिफ्थ था कि क्या था मैं भूल गई थोड़ा सा। चलो जून में ही हुए थे ये याद है यार। और किस पे थे एक बार मेरे को कमेंट्स में बता देना अगर गलती हुई हो तो। बहुत सारी डेट्स हैं, नाइन्थ की भी टेंथ की भी। चलो तो जून में ही हुए थे ये तो मुझे याद है। हाँ पता नहीं बीस थी पांच थी, ये भूल गई हूँ मैं। चलो याद आए तो बताना यार, ठीक है। तो क्या हुआ, इंडोर टेनिस कोर्ट में ये एकत्रित हुए और इन्होंने शपथ ली। शपथ क्या ली, जब तक हमारी डिमांड्स को पूरा नहीं किया जाएगा। बीस जून थी यार, मुझे पता नहीं क्यों याद आ रहा है, बीस है, पता नहीं क्यों याद आ रहा है, मैं दिमाग में ना सोचती रहती हूँ अगर कोई गलती होती है तो। तो इनको लीड किया इन्होंने मीराबाई और एबी स्वीस ने, है ना, बीस जून है ना, हाँ, मीराबाई और एबी स्वीस ने। और बल्कि पता है एक अमेजिंग बात क्या है, ये एबी स्वीस और मीराबाई फर्स्ट और सेकंड स्टेट के और थर्ड स्टेट वालों को लीड कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है उनके साथ क्या हो रही है, ना इंसाफी, गलत हो रहा है। तो इनने ओथ लिया कि भैया हम तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे जब तक हमारी डिमांड्स को पूरा नहीं किया जाएगा। फिर क्या हुआ, डिमांड्स पूरी हुई? हुई भाई। क्या हो गया था, फोर्टीन्थ जुलाई 1789 में कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट कर दिया गया, जिसमें इनकी कुछ डिमांड्स को पूरा कर दिया गया, जैसे कि मोनार्क की पावर को लिमिट कर दिया गया, राइट टू वोट आया, वो लिमिटेशंस हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इसमें क्या आ गई, सारी बातें तो आ गई। चलो ये भी आपका what were the social, economic and political conditions in Russia before 1905। तो अब हम थोड़ा सा शिफ्ट हो गए हैं दूसरे चैप्टर की तरफ, जो कि है आपका सोशलिज्म इन यूरोप। ठीक है, तो सोशल कंडीशन की देखो तीनों नहीं आएँगे क्योंकि तीनों में ही पांच पांच चार चार के करीब पॉइंट, तो हो सकता है कोई दो आ जाए या कोई एक आ जाए या कोई भी ना आए, कोई भी ना आए। लेकिन अगर आपको बताना है कि सोशल कॉजेज या कंडीशंस, इकोनॉमिक कंडीशंस या पॉलिटिकल, तो तीनों मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है। अगर हम बात करें रशियन रेवोल्यूशन की, तो सोशल कंडीशन क्या थी? मेजॉरिटी ऑफ पीपल जो थे वो एग्रीकल्चरिस्ट थे। यहाँ पे प्रोडक्शन जो थी मार्केट एंड एक्सपोर्ट के लिए की जाती थी। विमेन 31% थी फैक्ट्री लेबर के रूप में। लार्ज प्रॉपर्टीज जो थी वो नॉबिलिटीज के द्वारा थी, और क्राउन और चर्च ही हमने उसमें केस बेस में भी किया है अभी recent. Peasant religious but divided group, ये डिवाइडेड ग्रुप स्किल्ड के बेसिस पे भी थे, ड्वेलर्स भी थे, वो, वो तीनों बातें आ गई। एंड ये लोग नॉबिलिटी को रिस्पेक्ट नहीं करते थे। ये पूरा हमने सोशल वाला पैराग्राफ ही केस बेस वाले, अ, सीरीज में भी किया था। नाउ इकोनॉमिक में, इकोनॉमिक मतलब पैसे के मामले में, ऑक्यूपेशन, लाइवलीहुड के मामले में मेन ऑक्यूपेशन एग्रीकल्चर थी। Industrial areas were Saint Petersburg and Moscow. याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा सोशलिज्म। इंडस्ट्रीज जो थी वो private property of the industrialist, there was government supervision but no long but long working hours and poor wages दिए जाते थे लोगों को। 1905 में rise in prices and decline in wages, goods के प्राइजेस बढ़ रहे हैं और वेजेस हो रही हैं कम, तो ये इकोनॉमिक कंडीशन थी Russian revolution. Political condition, political condition में कौन आ जाएँगे? नेता, राजा। तो जार निकोलस की बात करें तो रशिया को वो रूल कर रहे थे और उनका एम्पायर था। Religion of the majority was Russian Orthodox Christianity, Christianity को फॉलो किया जाता था। Russian Socialist Revolutionary Party 1898 but operated as illegal organisation. Party तो ये चल रही थी लेकिन किस तरीके से? इलीगल तरीके से, छुपके छुपते छुपाते। Formation of Socialist Revolutionary Party in 1900 and struggle for peasants rights के लिए लड़े and demanded transfer of land to peasants. किससे? नोबल से, क्योंकि होल्ड नोबल्स के हाथ में था, तो ये नोबल से लैंड किसको ट्रांसफर करना चाहते थे? पेजेंट्स को। Describe the views of liberals about the transformation of society in the 18th century. अब आपको लिबरल्स का पॉइंट ऑफ व्यू बताना है। तीन थे, रेडिकल्स, कंजर्वेटिव्स और लिबरल्स। तो यहाँ पे हम लिबरल्स की बात करेंगे क्योंकि तीनों चेंज लाना चाहते थे अपने अपने एंड से, लेकिन तरीके तीनों के अलग-अलग थे। The main feature of the views of liberals about the transformation of society are a nation with policy, रिलीजन को टॉलरेट करना है, यानी कि हमें चेंज लाना है लेकिन रिलीजन को इतना वो हवा नहीं बनाना है। Against the uncontrolled powers of dynastic rulers, ये जो मोनार्क हम पे रूल जमाते हैं इसके खिलाफ जाना है। In favour of rights of the individuals against the government, अगर गवर्नमेंट लोगों के राइट्स के ऊपर कुछ नहीं कर पा रही तो हम उनके लिए प्रोटेस्ट करेंगे। In favour of representative elected parliamentary government, यानी कि मोनार्की को हटाना है और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी लेके आनी है। Not in favour of universal adult franchise but only man of property. यहाँ पे ये गलत थे, याद है, ये लोग सिर्फ आदमियों को राइट टू वोट देना चाहते थे, विमेन के लिए राइट टू वोट ये नहीं चाहते थे। लिबरल्स की सारी बातें अच्छी थी लेकिन ये बात बहुत ऑड थी। Main views of early socialist बताना है कि सोशलिस्ट क्या कहते थे। आपको सोशलिज्म की परिभाषा बताई गई जहां पे ये लोग किस पे डिपेंड करते थे, प्राइवेट प्रॉपर्टीज वगैरह पे, तो उन्हीं सारी बातों को एक्सप्लेन किया हुआ है बच्चों। Private property, the main features क्या है सोशलिस्ट के, प्राइवेट प्रॉपर्टी। सोशलिस्ट जो थे वो प्राइवेट प्रॉपर्टी के खिलाफ थे। इनका मानना था जिनके पास भी खुद की प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो दूसरों को क्या कर रहे हैं, रिप्रेस, सप्रेस करेंगे, ऑप्रेस करेंगे। They considered it as the root of all social ills because the capitalists or owners of property were concerned with personal gain only. बिल्कुल बेटा, अगर हमारा कोई रिसोर्स होगा, हमारा कोई प्रॉपर्टी होगी, हमारा मेन फोकस क्या होगा, क्या होगा, प्रॉफिट कमाना। तो इन्हें तभी ये खिलाफ थे कि ये लोग तो भाई प्रॉफिट पे लगे रहेंगे, लोगों की वेलफेयर कौन करेगा। They did not care about the welfare of the workers. They therefore wanted control of society over the property so that it might be used for the benefit of the society. So socialists were in favor of workers group. चाहे वो लेबर फार्मिंग में हो, चाहे वो वे, वेजेस कमाने वाले इंडस्ट्रीज में हो। Basis of socialist society. Cooperatives की अगर हम बात करें, some socialist such as Robert Owen, a leading English manufacturer, sought to build a cooperative community called New Harmony in India, Indiana, USA. तो इन्होंने एक इंस्टीट्यूशन भी बनाई जहां पे ये लोग क्या कर रहे हैं, सोशलिस्ट ही है ये भी, ये भी इस चीज को फुलफिल करना चाहते हैं कि हम लेबर्स की क्लास को कैसे इंप्रूव करें। Governments to encourage cooperatives. Socialist like Louis Blanc wanted the government to encourage cooperatives and replace capitalist enterprise. Capitalist मतलब अगेन सिर्फ profit based. Nature of cooperatives. अब देखो आपको दो तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है, आधे में भी आ सकता है ये सवाल। The cooperatives were to be associations of people who produce goods together and divided the profits according to the work done by the members. Suppose हम चार पांच बच्चे मिलके क्या कर लेते हैं, एक वेंचर खड़ा करते हैं, तो जिस भी रेशियो में हम अपने रिसोर्सेज को कंट्रीब्यूट करेंगे उसी रेशियो में हम प्रॉफिट को भी क्या कर लेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। वही होते हैं कोऑपरेटिव्स।
कार्ल मार्क्स के आइडियाज बताने हैं, ठीक है। चलो, Marx argued that industrial society was capitalist society, लेकिन इंडस्ट्रियलिस्ट मतलब ये दो बातों को जो मेरे को लगता है बात सही भी है। इंडस्ट्रियल सोसाइटी भी क्या कर रही है, वेजेस का ध्यान दे रही होती तो कहाँ से वो प्रॉफिट कमा रही होती। Capitalists owned the capital investment in factories and the profit of capitalists was produced by workers. The condition of workers could not improve as long as this profit was accumulated by private capitalists. Marx believed that to free themselves from capitalist exploitation, workers had to construct a radical socialist society where all property was socially controlled. Socially controlled का मतलब किसी एक के हाथ में ना हो बल्कि सब मिलजुल के एक प्रॉपर्टी को ओन करें, उस पे लोग काम करें, जहां पे उनका मेन फोकस उनकी लाइफ्स को इंप्रूव करना होगा, ना कि पैसे कमाने से। This would be a communist society. He was convinced that workers would triumph in their conflict with capitalists. A communist society was the national society of the future. Communist मतलब सब मिलके वहां पे क्या करें, एक सोसाइटी जनरेट करें और रहें और मतलब काम करें। पेजेंट्स की कंडीशन बतानी है रशिया में। तो पेजेंट्स जो थे वो कल्टीवेटर्स थे। ओन कौन करता था? Nobility, crown and the Orthodox church जो थे वो लार्ज प्रॉपर्टीज को ओन करते थे, लैंड को ओन करते थे। पेजेंट्स नोबिलिटीज को बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करते थे, क्योंकि ये कहते थे हम यहाँ मेहनत कर रहे हैं और ये लोग यहाँ सारी जमीनें लेके जा रहे हैं। Russian peasants were different from other European peasants in other way. They pooled their land together periodically and their commune divided it according to the needs of, हाँ ये क्या करते थे, अपनी अपनी लैंड को आके जोड़ देते थे, बड़ी लैंड बन गई, अब वहां पे जो खेती होगी जिसको जितनी रिक्वायरमेंट होगी वो लेके जा सकता है, ठीक है। चलो, What were the causes which led to the outbreak of revolution in 1905? ये हमने किया क्या? हमने ये किया नहीं, मतलब सिमिलर ही है क्वेश्चन, वैसे कोई बात नहीं, सिमिलर ही है, चलो कर लेते हैं। ये वैसे बात सारी वही है, उसी भागों को डिवाइड कर देंगे। जैसे यहाँ पे आ गए आपके पॉलिटिकल वाला, जार निकोलस वाला, कि इनने रूल किया रशियन एम्पायर को, ये ऑटोक्रेटिक थी और बाकी यूरोपियन रूलर्स की तरह बिगनिंग में भैया ट्वेंटी सेंचुरी में जार जो थे वो पार्लियामेंट नहीं चाहते थे। At the beginning of the twenty century majority जो थी वो एग्रीकल्चरिस्ट के अगेंस्ट हो गई, बल्कि रशिया में पहले population was more into agriculture. Russian peasants pooled their land together, वही जो अभी हमने पढ़ा। देखो यार, आपको पता है हमें ना ये चैप्टर बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन अगर आप इसके क्वेश्चंस करने बैठो तो मोस्टली क्वेश्चंस के आंसर जो है ना वो सिमिलर से लगते हैं। हमें करना एक ही चीजें पांच पॉइंट याद होती है, वो अलग अलग फॉर्म में लिखना पड़ता है बस, और रिपीटेडली ऐसे ही क्वेश्चंस आ रहे हैं, कुछ नया भी नहीं आ रहा। सबसे बड़ी बात, मैंने सैंपल पेपर्स उठा के देखे, बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, same to same. Prominent industrial areas of Russia were Saint Petersburg and Moscow. वही सारी बातें भैया, वर्किंग ज्यादा करवा रहे हैं, वेजेस कम दे रहे हैं।
वही सारी बातें आ गई। चलो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इंपैक्ट बताना है रशिया पे, ठीक है। जनरल इंपैक्ट क्या है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का? Initially the war was popular and people rallied around Tsar. Tsar अच्छा था या बुरा था? कोई भी मोनार्क अच्छा बुरा कैसे हो सकता है? अगर वो मोनार्क है तो बुरा ही समझते हैं लोग उसको। As the war continued, the support became less as Tsar did not consult the main parties in the Duma. Duma बोले तो parliament. Defeat of Russia armies in Germany and Austria. 1917 में 7 million casualties as German control the Baltic Sea. Russian industries could not get supplies. देखो जर्मनी ने क्या कर रखा था, Germany, German is a part of Europe only, right? इन्होंने क्या कर रखा था, बाल्टिक सी को कब्जे में किया हुआ था, जिसकी वजह से पोर्ट से वाटरवे से सप्लाई नहीं हो रही थी, ट्रेड नहीं हो रहा था। Similarly there was breakdown of the railway lines and shortage of labour, क्योंकि मोस्टली जो थे वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़ रहे थे। On their retreat Russian army destroyed crops, building to prevent the enemy from being able to live off the land. The destruction of crops and buildings led to over 3 million refugees in Russia. तो इतने बुरे हालात हो गए थे कि खाने की मारामारी हो गई थी, तो लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, माइग्रेट, रिफ्यूजीज बन गए। What were the main features of Stalin's collectivization program? Important causes भी बताने हैं, इफेक्ट्स भी बताने हैं आपको इसमें। तो 1929 the party forced all peasants to cultivate in collective farms, kolkhoz. बताया पीछे वो लोग पूलिंग करने लग गए थे। The bulk of land and implements were transferred to the ownership of collective farms. In kolkhoz, profit was shared, जिसे कहा गया कलेक्टिवाइजेशन। बेसिकली लैंड्स को पूल करना, उस पे लार्ज स्केल पे खेती करना और फिर उसको डिवाइड कर लेना according to your needs. The main cause for introduction of collectivization program was the small holdings of land, छोटे-छोटे टुकड़े लैंड्स के, which could not be modernized. तो secondly, the rich peasants and traders, देखो बेटा ये बात तो सही थी, कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम सक्सेस हुआ। क्यों? छोटे-छोटे पैचेस पे लैंड पे अगर आप काम करोगे ना, तो आप देखो, आप एक रजिस्टर खरीदने जाते हो स्टेशनरी की दुकान पे, वो आपको देता है 150 रुपए का। आप नाहरपुर चले जाओ, हमारे यहाँ पे तो नाहरपुर ही है भैया, तुम्हारे चांदनी चौक चले जाओ, बल्क में खरीदो रजिस्टर, 20 रजिस्टर खरीद लो, आपको रेट्स कम पड़ेंगे, बिल्कुल पड़ेंगे। तो ये होती है भैया कि अगर आप बल्क में कोई चीज़ प्रोड्यूस करोगे तो वो सस्ती पड़ती है।
क्या इफेक्ट्स थे इसके, किसके भैया याद आ गया ना, हम किसके स्टेलिन्स कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम को पढ़ रहे हैं। जो पेजेंट्स कलेक्टिवाइजेशन पे नहीं काम करते थे उनको क्या किया गया, एग्जाइल में डाल दिया गया, जेल में डाल दिया। The production did not increase immediately. हाँ जी, बैड हार्वेस्ट भी हुई जिसकी वजह से बहुत बड़ा फेमाइन भी आया जिसमें 4 मिलियन लोग मारे भी गए। 2 मिलियन लोग जो थे वो प्रिजन्स में भी डाले गए और लेबर कैंप्स में डाले गए क्योंकि they were against this programme. Problem face by Weimar Republic, कौन सा चैप्टर आ गया है, नाजिज्म। ठीक है, 5 में से तीसरे चैप्टर पे हम आ चुके हैं। अराउंड 30 के करीब क्वेश्चंस हैं, हम आधा कर चुके हैं। चलो, the problem faced by Weimar Republic were as mentioned below. Treaty at the Versailles was, treaty याद है वर्सलीज की भाई, क्या करना चाहते थे जर्मन लोग, क्या था ट्रेटी ऑफ वर्सलीज में? हमने ये केस बेस में भी डिसाइड किया, बोलो बोलो।
जर्मन ने लॉस्ट अपनी सारी ओवरसीज कॉलोनी
खो दी थी, अपने रिसोर्स रिच लैंड भी खो दिए थे, तो इन्होंने पैक्ट बनाया कि कैसे इसको ओवरकम करेंगे। Was harsh and humiliating. Germany was forced to pay compensation of 6 billion euro. People held the Weimar Republic responsible for this treaty. The supporters of the Republic, Socialists, Catholic and Democrats were called the November criminals. There was revolutionary uprising of the Spartacus League on the pattern of Bolsheviks. Bolsheviks वही यूरोप वाले ही हैं। Economic crisis of 1923 made the situation worse. Economic crisis में क्या हुआ था आपका, वही price fall. During the Great Economic Depression, German economy was badly hit again. The number of unemployed जो थे वो 6 मिलियन हो चुके थे, जिसकी वजह से अगेन क्रिमिनल राइज, अ, बहुत क्रिमिनल केसेस बढ़ रहे थे। Politically too Weimar Republic was fragile. Fragile का मतलब होता है कैसी भी बदल सकती है। हाँ, constitutional defect made it vulnerable to vast dictatorship. ये इतनी वीक थी कि इसके ऊपर कोई भी राजा आके राज कर सकता था। One defect was the proportional representation. Article 48 gave the president powers including rule by decree, यानी कि जो भी पार्लियामेंट का लीडर है वो इसको संभाल रहा है, लेकिन ये इतनी फ्रेजाइल है कि कोई भी राजा कभी भी आके इसको डिस्टर्ब करके अपना कब्जा चला सकता है। Main features of Great Depression, या ग्रेट डिप्रेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, नॉट इन नाइन्थ जस्ट टेंथ में भी रिपीट होगा। तो डिप्रेशन ये वही वाला है, 1929-30 वाला ही है। वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज अगर आपको याद हो, यूएसए में शेयर मार्केट बिल्कुल ठप हो गई थी। क्रैश इन 1929, पीपल जो थे वो बहुत ही ज्यादा डिप्रेशन में आ गए थे। क्या इफेक्ट हुए इसके? इस दौरान नेशनल इनकम आधी हो गई थी, फैक्ट्रीज बंद हो गई थी, एक्सपोर्ट्स बंद हो गए थे, फार्मर सबसे ज्यादा परेशान हुए, उनके मार्केट में पैसे फंसे हुए थे, वो बिल्कुल रोड पे आने की कगार पे थे।
List the communities which were classified as undesirable in Nazi Germany. तो अनडिजायरेबल में ज्यूज आते हैं, विमेन आती हैं, हैंडीकैप पीपल आते हैं, जिप्सीज एंड ब्लैक्स आते हैं, क्योंकि आर्यंस, आर्यंस मतलब गोरे लोग। यहाँ पे कुछ और ही साउंड कर रहा है ना, मतलब लिखा हुआ लग रहा है ना, गोरे, इंग्लिश में ही लिख देती हूँ, गोरी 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 गोरी, ठीक है। Russian and Poles were considered subhuman. ये क्या लिख दिया इसने, ये लिखते हैं क्या, कुछ गलत लिख दिया भाई, चलो। And hence undeserving of any humanity. देखो क्या कहते हैं ये लोग, पता है कि जो भी अनडिजायरेबल है ना, ये ह्यूमंस ही नहीं है। अ, ये डार्विन्स वगैरह की थ्योरी पे चलते हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट पे। इनका मानना ये है फिट कौन है, जो गोरे हैं, जो देश को कुछ फायदा, मतलब फायदा क्या, जो गोरे हैं, जो सुंदर हैं, जो हट्टे कट्टे हैं, हेल्दी हैं, वही इनके लिए फिट है और उन्हीं का सर्वाइवल इनके लिए मेन, अ, मोटिव है। यूएसए इनिशियली, देखो हाँ ये क्वेश्चन आ जाता है यार, यूएसए ने शुरुआत में तो मना कि नहीं नहीं मैं वॉर में नहीं आऊँगा, मेरा क्या काम है और मैं वॉर, वॉर से दूर रहूँगा। In the second world war was unable to stay out of the war, लेकिन ज़्यादा समय तक वे बाहर नहीं रह पाया। क्यों? पहले याद है पिन किसने ली थी? जापान ने। जापान ने मजे लिए, इन्होंने कहा अच्छा तू मजे लेगा मैं तुझसे डबल मजे ले लूंगा। हिरोशिमा नागासाकी पे ऐसा बॉम्ब फेंका जिसमें आज तक बच्चे लूले लंगड़े पैदा होते हैं। तो the USA had entered the first world war in 1917, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हो गई थी यूएसए में, जिसकी वजह से ये लोग सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इनने कहा हम तो पार्टिसिपेट नहीं करें, ठीक है। जापान ने ऑक्यूपाई कर लिया French Indo China and was planning to attack on US naval bases in the Pacific. Naval bases का मतलब होता है water based. Ultimately Japan bombed the US base at Pearl Harbor. Under these circumstances USA के पास कोई और ऑप्शन नहीं था बल्कि इनसे लड़ने का। Describe the policy Nazi Germany towards women who produce desirable children. तो याद है आपको, इनकरेज किया जाता है इनको बच्चे पैदा करने के लिए, क्योंकि इनको क्या चाहिए होते थे, वॉर में लड़ने के लिए लोग। तो उन्होंने एक स्कीम निकाली अवार्ड देने की। इन्होंने कहा ब्रॉन्ज मिलेगा, 4 बच्चे पैदा करो। इन्होंने कहा गोल्ड मिलेगा, 6 बच्चे पैदा करो। इन्होंने कहा डायमंड मिलेगा, 8 बच्चे पैदा करो। ऐसे कुछ था ना, वही वाली चीज थी, समझ लो, ठीक है। ब्रॉन्ज 4 बच्चे, भाई तुम लोग मत कर लेना, ये उस टाइम की बात है, कहीं तुम जाके कहो मम्मी बच्चे पैदा करने हमें मेडल मिलेगा, नहीं, अभी अंडर एज हो। सिल्वर मिलेगा 6 बच्चे करोगे तो, गोल्ड मिलेगा 8 बच्चे करोगे तो, या उससे भी ज्यादा करोगे तो। टीम बनानी है और आर्यंस होने चाहिए वो। At the same time Aryan मतलब आर्यन नाम नहीं रखने, आर्यन ब्रीड। आर्यन ब्रीड मतलब गोरे चिट्टे, एकदम नीली नीली आंखों वाले।
जिन्होंने भी ऐसा नहीं किया उनको सेवरली पनिश किया जाता था। औरतों को, बेचारी औरतों को पता नहीं, बस साइंटिफिकली स्पर्म मेल का होता है और औरत को यहाँ पे पनिश किया जाता था। What was the basis of Hitler's hostility towards Jew? हाँ, ये ज्यूज के साथ क्या करते थे बताओ, क्या पॉलिसी अडॉप्ट की उनको हटाने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए, मार देने के लिए, खत्म करने के लिए। हिटलर इतना नफरत करता था, अ, ज्यूज से कि वो उनको देखना ही नहीं चाहता था। वो बिल्कुल एलिमिनेशन पे, एलिमिनेशन मतलब बिल्कुल खत्म करना, उस पर विश्वास करता था। नाजी ने उनको टेरराइज किया, उनको अलग कर दिया, उनको कंट्री को छोड़ने पे मजबूर करिया, कर दिया। कुछ ऐसे स्टेप लिए गए जिससे ज्यूइश बिजनेस को या उनके कोई भी सर्विसेज को लेने से इनकार कर दिया जाता था। स्कूल्स में इनको अलग रखा जाता था, घीटोस चैम्बर्स में इनको टॉ-, अ, टॉर्चर के लिए भेज दिया जाता था, फैक्ट्रीज में इनको अलग रखा जाता था। मास किलिंग्स का प्रोसेस ये करते थे, जिसे हॉलोकॉस्ट भी कहते थे, जिसमें लोगों को मारते थे, ज्यूज को। स्कूल्स के प्रति बताना यार, इसके अंदर स्कूल्स को क्लीन और प्योरीफाई किया गया, ज्यूज और आर्यंस को अलग कर दिया गया, टीचर्स को भी चेंज कर दिया गया, उनको किताबें भी बदल दी गई और किताबों में ये बताया जाता था कि ज्यूज जो है वो, अ, क्या कहते हैं, उनके जीसस को मारने वाले हैं, इसीलिए हमें ज्यूज से नफरत करनी चाहिए। बच्चों को बचपन से ही पढ़ाया जाता था आर्यंस वालों को। देखो ना, लॉयल रहना है, वर्शिप करना है किसको, हिटलर को, भगवान को नहीं, हिटलर को वर्शिप करना है। स्पोर्ट्स में आगे रहना है, गर्ल्स को बिल्कुल अपने यू नो, अ, स्वच्छ रहना है, अ, आर्यन से ही प्यार करना है। ये देखो आर्यन खुश हो गए, सारे आर्यन खुश हो गए। आर्यन से ही प्यार करना है, आर्यन मतलब गोरे, नॉट आर्यंस। आधे बच्चे खुश हो गए, लड़कियां ही मिलेंगी अब। चलो इसी के साथ हम चलते हैं अपने चौथे चैप्टर की तरफ, जो कि है फॉरेस्ट सोसाइटी एंड कॉलोनिज्म। बहुत सारे स्कूल्स में नाइन्थ के फॉरेस्ट सोसाइटी और पैस्टोरलिस्ट को वन मार्कर के रूप में कर दिया गया है। कई स्कूल्स वालों से सिलेबस पूरा करने की हिम्मत नहीं हुई तो पैस्टोरलिस्ट हटा भी दिया है। तो जिनका हट गया है वो पैस्टोरलिस्ट के सेक्शन से हट जाएं, जिनका नहीं हटा है वो देखें, जिनका एमसीक्यू भी आ रहा है तो वो भी देखें, क्योंकि बीच में से ही एमसीक्यूज निकलते हैं। What are the features of scientific forestry? तो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के लिए किसको बुलाया गया था? ड्राइट्रिच ब्रांड्रिस। इन साइंटिफिक फॉरेस्ट्री क्या किया गया था? उन्हीं सारे फॉरेस्ट को लगाया जाए जो क्या है, वैल्यूएबल है, राइट। बाकी सारे जिनकी नीड नहीं है उनको काट दिया जाए। Next, explain the process of shifting cultivation. तो shifting cultivation is a process जहां पे जहाँ पे क्या किया जाता है बच्चों, एक लैंड को देखो, शिफ्टिंग कल्टीवेशन का दूसरा नाम पता क्या होता है? स्लैश एंड बर्न। तो एक लैंड को काटा, खाली किया, जितने वीड्स बचे उस पर आग लगा दी, आग लगा के खुद कहीं और उड़ गए, दूसरी जगह जाके खेती वेती कर रहे हो। वो आग बुझेगी, वो एशेज आएँगे, वो न्यूट्रिएंट्स में कन्वर्ट होंगे, लैंड को और फर्टाइल करेंगे, और फिर आप दोबारा से आओगे उस लैंड पे खेती कर पाओ। तो दिस इज शिफ्टिंग कल्टीवेशन। ये बैन कर दी गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा इस चैप्टर में, क्योंकि डर था इनको कि इस स्लैश एंड बर्न से इनका टिम्बर, वैल्यूएबल टिम्बर ना जल जाए, खराब ना हो जाए। दूसरी चीज ये एनवायरनमेंट को पॉल्यूशन के रूप में नुकसान भी पहुंचाती। What were the causes of deforestation in India? तो क्या-क्या कारण थे बच्चों? बहुत सारे कारण हमने पढ़े थे, अगर आपको याद हो तो। सबसे बड़ा कारण तो भैया एग्रीकल्चर को बढ़ाने के लिए। दूसरा कारण क्या था बच्चों कि भैया ये जो, अ, एग्रीकल्चर तो यहाँ आ गया, यहाँ पे क्या लिखा है, इंडस्ट्री प्रोडक्शन बढ़ानी है, हाँ ऐसे प्रोडक्ट्स बनाने हैं जिसको आप क्या कर पाओ, एक्सपोर्ट कर पाओ। फिर आपने क्या था, वो था ना, अ, टिम्बर, हाँ स्लीपर्स बनाने के लिए रेलवेज ओरिजिनेट करवाई थी ब्रिटिशर्स ने, तो स्लीपर्स बनाने के लिए ये रही। और इन सारी नीड्स को बढ़ाने के लिए, इन सारी नीड्स के कमोडिटीज को फुलफिल करने के लिए इन्होंने क्या की थी, डिफॉरेस्टेशन की थी, वो भी बहुत लार्ज स्केल में। अगला, डाइट्रिच ब्रांटिस को क्यों इनवाइट किया गया? पहले इंस्पेक्टर थे ये, और इन्हें क्या सजेस्ट किया? तो ये लोग ना बहुत डर गए थे, इन्होंने कहा हमें टिम्बर चाहिए, हमें ओक चाहिए, तो हम लोग तो डिफॉरेस्टेशन कर ही रहे हैं, लेकिन लोकल लोग जो हैं वो भी अपनी नीड्स के लिए क्या कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं। अगर इस लेवल पे डिफॉरेस्टेशन होती रही तो क्या हो जाएगा बच्चों, कम हो जाएँगे ना फॉरेस्ट, तो खत्म हो जाएँगे, इकोलॉजिकल इंबैलेंस हो जाएगा। तो इन्होंने बुलाया भैया डाइट्रिच ब्रांडिस को, इन्होंने कहा भैया कैसे इस कंडीशन को सॉल्व किए, तो ये आ गए कंडीशन को सॉल्व कर ले। इन्होंने क्या कहा कि मैनेज करो फॉरेस्ट को, इन्होंने क्या कहा रिजर्व प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट ले आओ। लोगों को बताया गया कंजर्वेशन का महत्व, फॉरेस्ट लॉज बना दिए गए, रिस्ट्रिक्शन कर दी गई, प्रिजर्व किया गया टिम्बर की प्रोडक्शन को। इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एक्ट आया, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आया और इंस्टीट्यूट बनाया गया देहरादून में, जिसने साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को काफी प्रमोट किया और लोगों को समझाया। Clear? Next, describe the location of Bastar and its community. तो बस्तर था सदर्न मोस्ट पार्ट ऑफ छत्तीसगढ़ में। बस्तर की कम्युनिटीज, बहुत सारे अलग-अलग कम्युनिटीज यहाँ पे रहते थे, मारिया, मुरिया, गोंड, धुरवाज, भातराज, हालबाज, और ये अलग-अलग लैंग्वेजेस को बोलते थे। तो बेसिकली इनके कस्टम और बिलीफ जो थे सेम थे। वो लोग चाहते थे कि भैया ये जो लैंड है ये भगवान की देन है, तो लोग इस पे अपना हुक्म क्यों जलाते हैं, चलाते हैं। They show respect to the spirits of river, the forest and the mountains. तो नेचर को बहुत रिस्पेक्ट करने वाले लोग थे ये। ऑल्सो लोकल पीपल इनको देखते थे, इनको था कि भैया हमें कोई भी सरकार का आदमी नहीं चाहिए जो इस विलेजेस की, अ, देखरेख करे। इन लोगों ने गार्ड्स को भी हटा दिया था। इन्होंने कहा था कि भैया हम अपनी नेचर को खुद संभाल लेंगे, हम अपने आप देख लेंगे, हमें तो तुम पे भी विश्वास नहीं है।
अच्छा मैं एक बार आपको ना यहाँ पे दो तीन बातें और बता दूँ जावा वाली, क्योंकि कई जगहों पे जावा कट चुका है। जावा की अगर मैं आपको बात बता दूँ, जावा किसमें था बच्चों? इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में। यहाँ पे भी क्या हुआ था बच्चों, साइंटिफिक फॉरेस्ट्री लागू हुई थी और वही सारे रिजर्व प्रोटेक्टेड वाली चीजें हुई थी। लेकिन यहाँ पे एक और चीज हुई थी, कोई नाम बताएगा उसका? हाँ जी, जो काफी इंपॉर्टेंट भी है, जो यहाँ मिस है, स्कॉर्च्ड अर्थ पॉलिसी। देखो बच्चों, जैसे हमारे देश पे ब्रिटिशर्स ने राज किया हुआ था, वैसे इन लोगों पे डचीज ने राज किया हुआ था। लेकिन जब डचीज राज कर रहे थे ना, उसी टाइम पे जापान वालों की इन पे नजर पड़ गई। तो जापान वालों की जब नजर पड़ गई, नजर पड़ गई, ये नजर है, जब जापान वालों की नजर पड़ गई तो इन्होंने क्या कहा, तो डच वाले डर गए। डच वाले ने कहा ये तो भैया बहुत स्ट्रांग है, ये तो हमें एक मुक्का मारेंगे और उड़ा देंगे। तो उन्होंने एक दिमाग में एक बात सोची, इन्होंने कहा जैसे तुम लोग हो, तुम्हें एक लड़की पसंद है, ठीक है, लेकिन एक पावरफुल हट्टा कट्टे लड़के को भी वो लड़की पसंद है, तुम्हें पता है तो तुम्हें हरा देगा, तुम उस लड़की का ही मर्डर कर दो कि तू मेरी ना हुई तो तू उसकी भी ना होगी। तो इनने वही किया, इन्होंने क्या किया, जावा का मर्डर कर दिया। मतलब इनने सारा वैल्यूएबल टिम्बर वगैरह जला दिया कि अगर ये हमारा नहीं होगा, डच वालों का नहीं होगा, तो ये जापान वालों का भी नहीं होगा। और इसे क्या बोला गया, स्कॉर्च अर्थ पॉलिसी। इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ ब्लू में लिख देती हूँ, वैसे मैं यहाँ नोशंस तुम्हें भेजने नहीं वाली थी, अब भेज दूँ, ठीक है। चलो, give reasons to explain why the Maasai community lost their grazing land. Maasai community बेटा जी अफ्रीका वाला टॉपिक है, पैस्टोरलिस्ट वाले चैप्टर से। अफ्रीका बेटा का पेस्टोरलिस्ट, ठीक है। तो कह रहे हैं क्या रीजंस थे जिसकी वजह से इन्होंने अपनी ग्रेजिंग लैंड्स को खो दिया था। ब्रिटिशर्स ने इन पे भी बहुत ज़्यादा रूल्स लगा दिए, इनका आना जाना बंद कर दिया, क्रिमिनल्स एक्ट लगा दिया, इन्हें क्रिमिनल ट्राइब्स के नाम से जाना जाता था, जिसकी वजह से ये लोग के जो, अ, लाइफ स्टॉक थे इनको प्रॉपर खाना नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से लार्ज स्केल पे मरने लगे, और मरने लगे की वजह से इन लोगों को कोई और साधन काम का ढूंढना पड़ा, एग्रीकल्चर पे शिफ्ट होना पड़ा, क्योंकि इन लोगों का नोमैड्स बन के काम नहीं चल रहा था, लाइवलीहुड नहीं कमाई जा रही थी। यही सारा यहाँ पे लिखा हुआ है। How did pastoralists cope with the changes made by the government? तो ये आपका सेकंड टॉपिक आ गया ncert का, कॉलोनियल रूल वाला। तो क्या किया, they cope with the changes in variety of ways, they reduce the number of cattle. कोई और चारा नहीं था ना, ये लोग कोई आने जाने देंगे, रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे तो इनको क्या करना पड़ेगा, कैटल को कम कर दिया। Some pastoralists discovered new pastures when movement of old grazing grounds became difficult. For example, after 1947 the camel and sheep herding Raikas could not move into, हाँ इन लोगों का जाना आना बंद कर दिया था ना, तो जिसकी वजह से इन्होंने क्या किया, इन्होंने उसी जगहों पे, इन्होंने उसी जगहों पे रहना शुरू कर दिया कि वहीं पे अपना जितना कर सकेंगे कर लेंगे। Rich peasants, rich pastoralists began buying land और वहीं पे वो लोग सेटल होने लगे क्योंकि उनको पता है कि अब कुछ नहीं हो पाएगा। Poor pastoralists borrowed money from money lenders. Some poor people lost their cattle and sheep and became labourers और working on fields in small towns. Last question है इस, हाँ लास्ट क्वेश्चन है, Describe the various restrictions imposed on the pastoral groups in Africa from the late 19th century. What were its effect? तो कह रहे हैं ऐसे रिस्ट्रिक्शंस बताओ जो इम्पोज किए गए इनके ऊपर अफ्रीका में। तो देखो बेटा, इनको क्या करना है, अपने ही एरियाज में रहना है, इनको मूवमेंट अलाउड नहीं है, इनको पनिशमेंट मिलेगी अगर ये डिसोबे करेंगे रूल्स को, इनको अलाउड नहीं था मार्केट्स में जाना, वाइट एरियाज में जाना जहां पे ब्रिटिशर्स थे, साथ ही साथ इनको ट्रेड में भी पार्टिसिपेट करने के लिए प्रोहिबिट किया जाता था। ठीक है, क्लियर है? तो ये सारे क्वेश्चंस आप देख रहे हो कि इतने इंपॉर्टेंट थे जो एग्जाम में आ सकते हैं। मेरे हिसाब से एवरेज बच्चा इन सारे क्वेश्चंस को भी कर ले तो इनफ होगा हिस्ट्री के, दो तीन चार रह भी जाते हैं, लेकिन वैसे इतने टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्ट है। पीपीटी आपको ऐप पे मिल जाएगी science and fun के। कोई भी डाउट हो, कोई भी और क्वेश्चन हो जो आपको भी लगे हिस्ट्री में और इंपॉर्टेंट है, वो कमेंट्स में बताओ। कुछ भी और डाउट आया है इन क्वेश्चंस में से तो कमेंट में बताओ, आपको क्लियर कर दिया जाएगा। मिलते हैं ऐसी वैल्यूएबल वीडियो के साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।